मुद्दा है जो बेंकिंग फ्राड होते हैं जो किसी भी प्रकार से आपके खाते से पैसा निकाल लिया जाता है ट्रांजेक्शन करवा लिया जाते हैं कुछ लालच दे कर उस प्रकार की इस्तिती में क्या करें उसके लिए एक बड़ी अच्छी तातकालिक विवस्ता है जो बहुत कम लोगों को भी मालूम है इसमें MHA ने एक नंबर जारी किया है ये नंबर में आपको कई बार दो या तीन बार रिपीट करूँगा 155-260 ये नंबर है 155-260 फोन नंबर है ये 155-260 ये नंबर को नोट डाउन करके रखिए कभी भी किसी भी कारण वश अगर कोई फ्राड होता है आपके साथ तो ततकाल इस नंबर पर फोन लगाईए उस रेइस्टर नंबर से जो रेइस्टर नंबर है या जो भी आपका फोन नंबर है जो बेंकिंग के ट्रांजेक्शन के लिए किसी प्रगार के बेंकिंग ट्रांजेक्शन के लिए रेइस्टर है उस नंबर से आप ये 155-260 नंबर पर फोन लगाईए आप वह फोन आप बताएंगे तो आपसे कुछ जानकरिया ली जाए है क्योंकि इस तरह के नंबर का कोई दूसरा जहां सा दे के आपसे पिन वगएरा भी पूछ सकता है तो एक तो ये नंबर आप विशेश रूप से ध्यान रखिए जब आप ये बता देंगे तो ये विवस्ता इस प्रकार से की गई है MHA द्वारा जिसमें साइबर रास्ती Cyber Crime Bureau है वो और जितने भी banking portal है including Reserve Bank Reserve Bank सारे banks सारे जितने भी UPI हैं जितने भी financial transaction के portal है ये सब इस से जुड़े हुए है ततकाल आपका message इन सभी banking संस्थानों को चला जाता है banking agencies को चला जाता है क्योंकि जब fraud होता है एक bank से दूसरे bank के में transaction होने में थोड़ा time लगता है ये bank अपनी फार्मलेटी करता है फिर वो दूसरे को transfer करता है फिर वो बैंक करता है तब जाके तर वो duration का जो समय उसमें अगर इनके पास message पहुच गया तो आपका पैसा उस पूरे route में कहीं भी रुक जाएगा अगर मालीजे एक bank से चल दिया है दूसरे bank तक जाने के लिए तो cyber police द्वारा करोणो रुपे वापस हुए है लोगों को यह मालूम नहीं है 155-260 यह एक ऐसा नंबर है इसमें आप इसको जरूर रखिए 24 विदिन 24 आवर्स अगर आप बताएंगे तो 100% आपका पैसा वापस आने की इसमे शिवरिटी रहती है आही जाता है अगर 24 गंटे क आपको पता चलता है तो भी आप इस पोर्टल पर जो कि National Cyber Crime Reporting पोर्टल है इस पोर्टल पर आप अपनी application अपनी शिकाहत दर्झ कर दें वो पोर्टल active होके सारी सारी सर्च करता है सारा सब कुछ निकालता है और उसके बाद में आपके पैसे वापस करानी की प्रक्रिय होती ह या फिर उन्हों को आइडेंटिफाई कर लिए जाता है जिनने बदाशी की